कहीं जमीन धोका दे रही है तो कहीं आस्मान चक्मा दे रहा है हम बात राजठानी की कर रहे हैं दिल्ली में आज एक अजीब सी धुन्द चाई हुई है ठांड नहीं है लेकिन शेहर पर घना कोरा सा नजर आता है लोगों की आखों में जलन भी हो रही है और सांस लेने में कुछ परिशानी भी महसूस कर रहे हैं कई लोग हर किसी को इस धुन्द को देखकर यही हैरानी है कि आखिर ये धुन्द आई तो पर कहां से आई दिल्ली आज धुनली धुनली सी दिखी सडक पर धुन्द ही धुन्द नजर आई सुबह सुबह लोगों को लगा कि ठंड ने दस्तक ले दी है और दिल्ली कोहरे की चादर में ठक गई है लेकिन जब लोग सडक पर उत्रे तो ठंड का नामों निशान न था तापमान पिछले दिनों जैसा ही लगा धीरे धीरे आँखों में जलन भी शुरू हो गई पूरी दिल्ली हैरान और परिशान है गई आखिर ये कैसा को हो रहा है इसमें ठंड का एहसास तो दूर उल्टे आँखों में जलन हो रही है सडक पर परिशानिया धीरे धीरे बढ़ती गई लोगों ने सिर्दर्द और गले में खराश की भी शिकायते की सांस लेने में भी तकलीफ हो रही थी सडक पर घुटन महसूस होती नहीं लग रहा था जैसे पूरे मौसम में धुमा फैला हो हाला कि ट्राफिक के समस्या नहीं हुई क्योंकि सडक पर 500 मीटर तक देखने में परिशानी नहीं थी दुबहर तक मौसम विभाग ने भी साफ कर दिया कि दिल्ली की धुनिली सी शकल कम से कम कोहरे का नतीजा तो नहीं ही है क्योंकि अगर कोहरा होता तो तापमान में गिरावट जरूरा थी मौसम विभाग ने आज 31 दिगरी तक तापमान तर्श किया जबकि कोहरे में तापमान इससे कहीं नीचे होना चाहिए था यहालत सिर्फ दिल्ली की ही नहीं थी दिल्ली से सटे सभी शेहरों में हालात ऐसे ही थे नौइडा, गाजियाबाद, फरिदाबाद और गुरगाओं सभी धुन्द की चादर में ठके थे परिशानिया हर जगा एक जैसी ही थी लोगों का सड़क पर निकलना मुहाल रहा हैरानी की बात ये कि सुबा हो दुपहर हो या फिर शाम हर वक्त एक जैसा ही कोहरा दिखा दुपहर में भी धुन्द में कोई कमी नहीं आई धूप नदारत रही किसी की समझ में कुछ ना आया कि आखिर दिली के मौसम में एका एक ऐसा बदलाब क्यों आखिर इस घुटन भरे वादावरन की वज़े क्या है आखिर मौसम ने ऐसी करवज क्यों ली है लोगों के लिए ये रहसे परिशानी का सबब बना रहा लोग जब सुपा उठे तो वो इस गलत खैमी में थे कि वो नमंबर की सर्दी का कहरा देख रहे हैं लेकिन कुछी समय बाद उन्हें ये पता चल गया कि दरसल ये प्रदूशन है जो धुए और धुन्द की शकल में पूरी दिली को धके हुए है अब लोगों को चिंता इस बात की है कि ये आज ही खत्म हो जाएगा या आगे आने वाले कई दिन भी उन्हें इसी तरह की परेशानी का सामना करना पड़ेगा कैमरामेन परमिंदर शर्मा के साथ पूनम शर्मा दिली आज तक